दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्केट व्यू के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम चार्ट पर सीधे आते हैं। तो देखिए आज Nifty बैंक ओपन हुआ और ओपन होने के बाद एक ही रेंज में रहा। तो जो भी हमारे लेवल्स कल हमने मार्क करे थे वो लेवल्स हमारे आज आए ही नहीं। और ऐसी साइडवेज मार्केट में Trading करके कोई बेनिफिट नहीं होते, तो बेटर रहता है कि ऐसे आप इनको अवॉइड ही करें। बाकी हम और भी स्टॉक्स को देख लेते हैं और देख लेते हैं कि अभी कल मार्केट किस तरीके से रह सकती है। तो अभी जो भी मैंने आपके लिए लेवल्स बताए थे वो लेवल्स अभी भी वैलिड हैं। डिमांड जोन के जो भी लेवल्स थे कि उनमें प्राइस आता है तो हम उनको ट्रेड करेंगे। तो जैसे कि 75 मिनट पर आप देखेंगे और आपका 125 पे, तो ये लेवल्स जो देखिए मैंने बताए थे, उसके बाद मतलब थोड़ा देखिए एंट्री मिला और एंट्री मिलने के बाद एक ग्रीन कैंडल भी फॉर्म हुई है। तो यहाँ से प्रोबेबिलिटी है कि ये ऊपर जाए। और हम देख लेते हैं H D F C bank को। तो देखिए H D F C bank जो मैंने आपको बोला था कंफर्मेशन एंट्री वाली चीज़ जो बोल दी थी मैंने आपके लिए, वो देखिए आज कंफर्म हुई। इसमें गैप डाउन ओपन हुआ और गैप डाउन ओपन होने के बाद काफ़ी ऊपर स्टॉक गया है। और बात करें हम आईसीआईसीआई बैंक की, तो देखिए आईसीआईसीआई बैंक में, में भी यही सेम चीज़ हुई। जो कंफर्मेशन वाली बात मैंने आपको बताई थी, जो लेवल बताए थे, वहाँ देखिए gap up gap down open हुआ। गैप डाउन ओपन होने के बाद मतलब गैप अप ओपन या गैप डाउन ओपनिंग कह लीजिए इसके लिए, मतलब नीचे तक प्राइस आया, ऊपर गया उसके बाद काफ़ी। और बात करें हम आ, कोटक बैंक की, तो कोटक बैंक देखिए गैप डाउन ओपन हुआ और जो भी लेवल्स ये हमारे 75 मिनट के थे उसमें देखिए एंट्री मिली। एंट्री मिलने के बाद ये काफ़ी अच्छा ऊपर मूवमेंट इसने दिया। बात करें एक्सिस बैंक की, तो एक्सिस बैंक एक साइडवेज ही रहा। अभी इसमें ये वाले लेवल जो हैं काफ़ी सही हैं, तो उनका आप वेट कर सकते हैं। बाकी हम देख लेते हैं Nifty के लिए। Nifty भी आपका ये देखिए, ये जो एरिया था फिफ्टीन मिनट का, उसमें एटलीस्ट मतलब एंट्री दी है। एंट्री देने के बाद कोई इतना अच्छा रिएक्शन अभी नहीं मिला है। हो सकता है देखिए कल गैप अप ओपन हो जाए, अभी इसमें मतलब जो भी इस एरिया में है गैप अप ओपनिंग हो जाए, तो गैप अप ओपनिंग भी इसी तरीके से आ, मैं जज करता हूँ कि यहाँ से हो सकती है गैप अप ओपनिंग या नहीं, तो वो आपको कल मार्केट में देखने को मिलेगा। अभी जो भी मैंने लेवल्स मार्क किए थे, जो भी लेवल्स मैंने आपको बताए थे कल वाली वीडियो में, वो आज भी वैलिड है, अब आने वाले टाइम में भी वैलिड रहेंगे, तो आप उनको रडार पे रखिए। अब बात कर लेते हैं Nifty फाइनेंस की। तो देखिए Nifty फाइनेंस में भी इतना कोई ज़्यादा मूवमेंट अच्छा खासा रहा नहीं, ओवरऑल मार्केट एक साइडवेज ही रही। तो आज की वीडियो में कुछ एक्चुअल में ऐसा खास बताने लायक है नहीं। तो अभी हम जो भी लेवल्स कल डिस्कस किए थे आप उन्हीं लेवल्स को रडार पे रखिए और पेशेंस के साथ ट्रेड कीजिए। Thank you.